प्रणाम आचार्य जी, मेरे मन में आंतरिक हलचल बनी रहती है, हमेशा ही डरा सा लगा रहता है। फ़ोन बजता है तो लगता है कोई बुरी खबर ही आएगी। सोते समय यह प्रतीत होता है कि शरीर सो गया पर मस्तिष्क लगातार चलता जा रहा है। कृपया राह सुझाएँ।
हम्म क्या कहता है डर?
लगता है कि कोई मतलब <clears throat> मतलब अनहोनी घर में हो जाए फैमिली में, ऐसा लगता है क्योंकि ऑलरेडी दो इंसिडेंट हो चुके हैं, पहले फादर का फिर वाइफ का। उसके बाद से फिर डर लगा रहता है, एक बेबी भी है। ऐसा लगता है कि अभी मैं आज मतलब पढ़ रहा था उस समय दोपहर के टाइम में तो घर से फ़ोन आया। तो थोड़ा बच्चे की तबीयत ख़राब हो गई थी, हमने बोला डॉक्टर से कंसल्ट करके दिखाओ खा दो। तो बोले कि ठीक है, लेकिन एक अंदर से डर बन गया कि कुछ इंसिडेंट वगैरह ना हो जाए।
देखिए, दो बातें हैं, समझनी ज़रूरी है। पहली बात, अगर कुछ आवश्यक है और उसको लेकर शंका हो रही है तो शंका हमेशा निर्मूल नहीं होती। शंका अपने आप में निश्चित रूप से कोई अवांछित चीज हो ऐसा नहीं है। मैं इसको उठाऊं और इसका स्वाद मुझे थोड़ा अलग और अजीब लगे और मुझे शंका हो कि बात क्या है, और मैं इसका ढक्कन हटा करके थोड़ा अंदर झांकूं तो ठीक ही है ना। शंका आवश्यक रूप से अवांछित नहीं होती। तो जब शंका उठे तो शंका के तथ्य में जाएँ और जांच पड़ताल कर लें कि चल क्या रहा है वहां पर। हम्म? ये पहले तल की आपकी जिम्मेदारी है कि अगर मुझे खटका हो रहा है कि शायद खड़ा है कोई दरवाजे पर, तो मैं जा करके जांच लूं। आप वापस आए, आपको फिर लग रहा है कि कोई है, आप जाएं जांच लें। अब इसके आगे खेल संभावना का है। आप कहें कि दो बार गया, दोनों बार कोई दिखा नहीं, तो अब संभावना, प्रोबेबिलिटी बहुत कम है।
कि दरवाजे पर कोई है, कि मुझे जो शंका हो रही है उसमें कुछ सत्य है, नहीं है। ये पहले तल का समाधान हुआ तथ्यगत। तथ्य की जांच पड़ताल कर लीजिए ना। बच्चे को लेकर के अगर शंका हो रही है तो बच्चे को डॉक्टर को दिखा लीजिए ना। क्यों नहीं दिखाना चाहिए? निश्चित रूप से दिखाना चाहिए। ये शंका का पहले तल का निराकरण है कि बच्चे को लेकर गए, जितनी भी उसकी जांच हो सकती थी सब करा ली, सब मेडिकल रिपोर्ट्स ले आए। हम्म? अक्सर हम ये करते नहीं। हमें जिस चीज को लेकर के शक शुभा होता है, हम शक को पनपने देते हैं, शक का कभी परीक्षण नहीं करते। जैसे कि हमें शक करने में ही मजा आ रहा हो, अगर जांच परख लिया तो फिर शक करना बंद करना पड़ेगा ना। परीक्षण का तो परिणाम आ जाएगा, हां या ना। हां आ गया तो भी शक खत्म, ना आ गया तो भी शक खत्म। तो हम परीक्षण करते नहीं, हमें किसी चीज का संदेह है, वो संदेह हम पाले रहते हैं। ये पहले तल की बात, परीक्षण कर लो। दूसरे तल की बात, कितना भी परीक्षण कर लो, एक जरा सी छोटी सी संभावना तो हमेशा बनी रहती है कि जो आपको आशंका थी वो कभी भी सच हो सकती है। ठीक, आपने जाकर के कितना भी जांच लिया दरवाजे पर, हो सकता है भाई कोई छुपा ही बैठा हो, आप जब जांचने जाते हो तब दिखाई ना देता हो, पर फिर बाद में कुछ करामात करे। बच्चे की तबीयत को लेकर के शंका हो रही है, आप गए हैं और आपने एक नहीं दो डॉक्टरों को दिखा लिया है, सब मेडिकल जांच करवा ली है, फिर भी शून्य दशमलव शून्य शून्य एक प्रतिशत संभावना तो है ही कि हो सकता है कोई छुपी बीमारी हो, किसी डॉक्टर की पकड़ में ना आ रही हो। अब इस तल की शंका का कैसे निराकरण करें, क्योंकि अब इस तल की शंका के आगे तथ्य शक्तिहीन पड़ जाते हैं। अब कोई मेडिकल रिपोर्ट आपकी सहायता नहीं कर सकती, क्योंकि आप कह रहे हैं क्या पता मेडिकल रिपोर्ट ही झूठी हो। तो मैं आपसे कह सकता हूं दो चार और मेडिकल रिपोर्ट ले आ लीजिए, आपके आगे दस रिपोर्ट आ जाएं तो भी अभी आप कह सकते हैं कि क्या पता दस की दस झूठी हो। तो अब इस तल पर क्या करना चाहिए? इस तल पर जो समाधान है वो तो बड़ा कट्टर आध्यात्मिक समाधान ही है। इस तल पर समाधान यह है कि अपने आप से पूछिए कि अब अगर यही होना होगा तो हो के रहेगा, मैं उसे रोकने वाला होता कौन हूं।
मैं उसे रोकने वाला होता कौन हूँ? और फिर दुनिया का नियम है कि जो घटना घट सकती है, जिन घटनाओं की आपको आशंका रहती है, वो कभी ना कभी तो घट ही जानी है। आपको अपने घर की सुरक्षा की बड़ी फिक्र है, मुझे बताइए कौन सा घर है जो अनंत समय तक चलता है? आपको अपने बच्चे की, अपनी पत्नी की, अपने भाई, अपने पिता की बड़ी फिक्र है, मुझे बताइए किसका बच्चा, किसकी पत्नी, किसके पिता अमर हुए? तो वहाँ पर आकर के अस्तित्व की इच्छा के सामने हथियार डाल देने पड़ते हैं। कह देना होता है कि अगर यही होना है तो हो के रहेगा, हम उसे रोक तो सकते नहीं। हाँ, उसे रोकने की हम जो भरसक कोशिश कर सकते थे वो हमने करी। हमने एक नहीं दो डॉक्टरों को दिखाया, यथाशक्ति हम जो कर सकते थे हमने करा। हम पाँच बार गए दरवाजे पर जांचने के लिए कि खटका किस बात का है। अब उसके बाद भी अगर कोई घटना घटनी है तो फिर उसे कौन रोक पाया है? और फिर एक दिन तो ऐसा आएगा ही ना, जब ना हम रहेंगे ना ये घर रहेगा, तो फिर इतनी चिंता किस बात की? तो मैंने आपसे शुरू में ही पूछा कि डर आपसे कहता क्या है? डर आपसे सदा ये कहता है कि फलानी घटना घटने वाली है, ठीक, जिसको आपने नाम दिया था अनहोनी। डर हमेशा आके यही कहता है ना, ये घटना घट जाएगी, कुछ हो जाएगा। पहली बात तो ये कि जांचिए बुद्धिमत्ता के साथ, तथ्यपरकता के साथ, ऑब्जेक्टिवली वस्तुनिष्ठ होकर के जांचिए कि आपको जिस चीज का डर लग रहा है वो होने की संभावना वास्तव में है कितनी। बहुत सारा डर तो आपका यहीं से निकल जाएगा अगर आपने सही से खोजबीन, जांच पड़ताल, सवाल जवाब कर लिए तो। उसके बाद जो थोड़ा डर बचता है उसका इलाज यही है कि कह दीजिए कि अब यही होना होगा तो होगा। उससे पूछना होगा कि अगर ये अब हो भी गया तो क्या, क्योंकि एक ना एक दिन तो ये होना ही है, तो हो भी गया तो क्या। हम नहीं चाहते कि ऐसा हो। जिस घटना को आप अनहोनी का नाम दे रहे हैं, हम बिल्कुल नहीं चाहते कि वो घटे, पर अगर घट भी गई तो क्या झेल जाएंगे, पी जाएंगे। किसी भी घटना से हम ज्यादा बड़े हैं। घटे जो दुर्घटना घटती हो, आए जो आफत आती हो, झेल जाएंगे। हम चाहते नहीं हैं कि दुर्घटना हो, हम चाहते नहीं हैं कि आफत आए। हम पुरजोर कोशिश करेंगे कि जिस घटना को हम अनहोनी का नाम दे रहे हैं उसके घटने की नौबत ना आए। पर अगर वो घट ही जाती है तो हम बिखर नहीं जाएंगे, क्योंकि न जाने क्या-क्या हो जाता है, जिंदगी चलती रहती है। अस्तित्व तो किसी के लिए नहीं रुकता। हम्म, बात समझ रहे हैं? ज्यादा इलाज, निन्यानवे प्रतिशत इलाज तो पहले ही तल पर हो जाएगा। तथ्यों को जांचिए, तथ्यों को जांचने भर से निन्यानवे प्रतिशत समाधान हो जाता है। इसीलिए जिन लोगों को डर में और आशंका में रहने में मजा आने लगता है, उनके बारे में आप एक बात साझी पाएंगे, वो तथ्यों से मुंह मोड़ लेते हैं। उनके सामने तथ्य रखो तो वो सुनना नहीं चाहते, क्योंकि उनको अब शक करने में और डरने में और अपने आप को विपदाग्रस्त हालत में रखने में एक बड़ा गर्हित रस आने लगा है। उन्हें अच्छा लगने लगा है, उन्हें मजा आने लगा है ये सोचने में कि हम पर तो आक्रमण हुआ है, हमारे साथ कुछ बुरा, कोई अनहोनी घटने वाली है। इस बात के भी बड़े मजे होते हैं। I am under siege. जानते हैं जब किसी देश पर आक्रमण होता है तो वहां की सामान्य अर्थव्यवस्था रुक सी जाती है, और इस बात को फिर बहुत अहमियत भी नहीं दी जाती कि सामान्य अर्थव्यवस्था चलती रहे। सब काम धंधे छोड़ करके देश की सारी शक्ति युद्ध की ओर मोड़ दी जाती है। सामान्य काम धंधों की युद्ध की अवधि में हैसियत बहुत कम हो जाती है। तो अगर आप उनमें से हैं जो काम धंधों से बचना चाहते हैं, तो आपके लिए फिर मुंह मांगी मुराद जैसा हो जाता है युद्ध। फिर युद्ध न भी हो रहा हो तो आपको बड़ा भला लगता है ये सोचने में कि शायद युद्ध होने वाला है, सब काम धंधा छोड़ दो, सब सतर्क होके बैठ जाओ, आज की रात दुश्मन हमला करने ही वाला है, सब बिल्कुल काम धंधा छोड़ दो। अब ये तो बड़ी मनचाही स्थिति हो गई, मुंह मांगी स्थिति हो गई। अगर काम धंधे में मन ही नहीं लग रहा था, अगर काम धंधे में जो अनुशासन चाहिए और जो मेहनत चाहिए वो देने का इरादा ही नहीं था, तब फिर आदमी अपने आप को जानबूझ के जताता है कि मेरे साथ कुछ अनहोनी होने वाली है, मेरे ऊपर अभी आक्रमण हो चुका है, हम्म वो शायद वही है दुश्मन, अरे अभी पीछे कुछ आहट हुई, कहीं पीछे से तो कोई नहीं आ रहा। हम्म जैसे कि जब शहर में दंगा हो जाए और सब स्कूल बंद हो जाए, छात्रों के बड़े मजे आ जाते हैं। तो कई बार ऐसे छात्र भी होते हैं जो घर आकर बताते हैं, मम्मी वो उधर ना पुराने चौराहे पर, नजीबगंज चौराहे पर पुलिस लगी हुई है, वो पान वाला बोल रहा था शाम तक कर्फ्यू लगी जाना है, बड़ी मार पिटाई चल रही है, गोली भी हुई थी। माँ कहती है सही बोल रहा है? हाँ। तो मम्मी होमवर्क करें क्या? अरे होमवर्क हटा ना, जा थोड़ा सा राशन यहाँ बगल से जल्दी से ले आ, रख ले, इकट्ठा कर ले, और सब खिड़की दरवाजे बंद कर, और बिल्कुल रजाई में घुस के बैठ जा, कुछ काम करने की जरूरत नहीं है। बढ़िया आशंका का, भय का, अराजकता का माहौल बना दो ताकि काम न करना पड़े। कहीं ऐसा तो नहीं कि हमारी आंतरिक साजिश हो अनुशासन और मेहनत के खिलाफ, हम्म कि अभी तो पता नहीं कुछ गड़बड़ हो सकती है, अभी हम पूरे तरीके से सर्टेन नहीं है, आश्वस्त नहीं है कि सब ठीक है। जब हमें पूरी सर्टेनिटी हो जाएगी कि सब ठीक है, हम तब काम करेंगे। मैं कोई आक्षेप नहीं लगा रहा हूं, मैं नहीं कह रहा हूं कि ऐसा आप कर रहे हैं, मैं सिर्फ मन की चालों से आपको आगाह कर रहा हूं। मन बड़ा चतुर होता है, उसमें बड़ी सामर्थ्य होती है कोई भी चाल खेल जाने की। सतर्क रहें आप, इसलिए कह रहा हूं।